Hello friends, welcome back to our channel Panghal technology. और फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब जानते हैं, ESIC में लॉगिन करने के लिए आपके पास यूज़र नेम और पासवर्ड होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ESIC में अपना पासवर्ड आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं, इस पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। आई बटन पर क्लिक करके भी आप वो वीडियो देख सकते हैं कि ESIC में अपना पासवर्ड आप कैसे बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो हुआ कि आपके पास यूज़र नेम और पासवर्ड है तो आप लॉगिन कर सकते हैं, बट इन केस अगर आप ESIC का अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो आप पासवर्ड कैसे रीसेट करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ESIC में अगर आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो कैसे आप उसको रीसेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियोज है उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे जैसे ही आप यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के और कैप्चा डाल के लॉगिन करते हैं, लेकिन अगर आपके पास पासवर्ड नहीं है तो उस केस में आप कैसे पासवर्ड रीसेट करेंगे, उसके लिए यहाँ पे देखिए फॉरगॉट पासवर्ड का एक ऑप्शन है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे एक नया विंडो ओपन होगा और यहाँ पे आपसे इंश्योरेंस नंबर और मोबाइल नंबर मांगा जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपना इंश्योरेंस नंबर डालना है। इंश्योरेंस नंबर जो आपका ESIC नंबर है वो आपको यहाँ पे डालना है और मोबाइल नंबर जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक कर देंगे, जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, आपने जो मोबाइल नंबर डाला हुआ है ESIC में, उस पर एक OTP जाएगा, वो OTP आपको यहाँ पे डालना है। जो OTP गया है वो आपका वो आपका टेन मिनट्स के लिए वैलिड रहता है और वो एट डिजिट का OTP रहता है। तो जो OTP मेरे पास आया है मैं वो यहाँ पे डाल देता हूँ। ठीक है, तो देखिए मैंने यहाँ पे OTP डाल दिया है। OTP डालने के बाद यहाँ पे वेरीफाई का जो ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पे देखिए सेट न्यू पासवर्ड का ऑप्शन आएगा और यहाँ पे एंटर न्यू पासवर्ड, यहाँ पे आपको नया पासवर्ड डालना है। उसके बाद आपको पासवर्ड को दोबारा से डालना है, यानी कि रिकन्फर्म करना है। यहाँ पे काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं ESIC password create करते टाइम कि कई बार क्या रहता है कि ESIC में अगर आप ऐसे कुछ भी डाल देंगे ABC 1 2, तो वो उससे पासवर्ड क्रिएट नहीं होता है। मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल दिखा देता हूँ। अगर मैं यहाँ पे पासवर्ड में डालता हूँ ABC 1 2, तो ये देखिए please enter valid password, password and confirm password should match, दोनों पासवर्ड मैच होने चाहिए। यानी कि प्लीज़ एंटर वैलिड पासवर्ड, जो मैंने पासवर्ड डाला है वो वैलिड नहीं है। तो मैं दोबारा से अगर यहाँ पे कुछ भी पासवर्ड डालता हूँ A B C one two three four five six seven eight, A B C one two three four five six seven, और सबमिट पे क्लिक करता हूँ तो फिर यही आ रहा है प्लीज़ एंटर वैलिड पासवर्ड। क्यों? क्योंकि देखिए नीचे यहाँ पे दिया हुआ password should contain minimum eight characters, यानी कि आठ करेक्टर का आपका पासवर्ड होना चाहिए, जिसमें एक अपर केस होना चाहिए, एक लोअर केस होना चाहिए और एक नंबर और एक स्पेशल करेक्टर होना चाहिए। तो ये सारे कॉम्बिनेशन के साथ आपका जो ESIC का पासवर्ड है वो बनेगा। यानी कि फॉर एग्जांपल अगर आपको ESIC में पासवर्ड बनाना है तो आपको ए कैप्स में, बी सी स्मॉल में, उसके बाद आप एट द रेट या हैश या स्टार लगा के वन टू थ्री इस फॉर्मेट में आपको पासवर्ड डालना है, तभी आपका पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट होगा। तो इस फॉर्मेट में डाल के मैं अपना पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ। देखिए प्रॉपर फॉर्मेट में मैंने पासवर्ड डाल दिया है। उसके बाद जैसे ही मैं सबमिट पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे देखेंगे password updated successfully, click here to login, यानी कि जो पासवर्ड है वो रीसेट हो गया है। नया पासवर्ड जो मैंने डाला है वो मेरा अपडेटेड हो गया है। अब उस पासवर्ड से मैं यहाँ पे लॉगिन कर सकता हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप ESIC में जो अपना पासवर्ड है उसको रीसेट कर सकते हैं। बिल्कुल आसान प्रोसेस है ESIC में पासवर्ड रीसेट करना। अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं ESIC में तो आप अपना पासवर्ड इस तरह से रीसेट कर सकते हैं। बट इसमें मैंडेटरी यही है कि आपका जो ESIC नंबर है उसमें आपका मोबाइल नंबर लिंक होना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। Thank you so much friends.